दोस्तों, मैं जानता हूं कि आप triphala churna के फायदे जानना चाहते होंगे, नुकसान जानना चाहते होंगे, सेवन करने का सही तरीका जानना चाहते होंगे और triphala churna को लेने से पहले हमें क्या सावधानी रखनी चाहिए वो भी आप ज़रूर जानना चाहते होंगे। तो नमस्कार, मेरा नाम है जितेश और आपका बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पे। आज की इस वीडियो में आप triphala churna के महत्वपूर्ण और मुख्य भरी जानकारी लेकर चले जाओगे, तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए, जिससे आपको ऐसे ही हर प्रोडक्ट के बारे में लगातार जानकारी मिलती रहे। सबसे पहला क्वेश्चन, और जो लोग पूछना भी चाहते हैं कि आखिर ये त्रिफला क्या है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा, त्रिफला तीन आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का मिश्रण है और ये तीन जड़ी बूटियां आंवला, बहेड़ा और हरण है और ये तीनों फलों के चूर्ण का मिश्रण ही त्रिफला कहलाता है। दोस्तों, triphala churna को हर उम्र के लोग एक रसायन औषधि के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं इसके अद्भुत फायदों के बारे में। नंबर एक, कब्ज को दूर करने में सहायक। दोस्तों, आयुर्वेद के अनुसार कब्ज जैसी समस्या को गंभीर रोगों की जड़ बताया गया है और अगर आपको कब्ज जैसी समस्या रहती है वो आगे चलकर आपको बवासीर जैसी गंभीर बीमारी भी हो सकती है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको कब्ज जैसी समस्या से छुटकारा मिले तो आपको triphala churna का सेवन जरूर करना चाहिए। नंबर दूसरा, पाचन शक्ति को बढ़ाता है। दोस्तों, अगर हमारी पाचन शक्ति कमजोर होगी तो हमारे शरीर में अनेक बीमारियों का खतरा बढ़ जाता है और आयुर्वेद के अनुसार त्रिफला में ऐसे औषधीय गुण होते हैं जो हमारे पाचन शक्ति को मजबूत बनाते हैं और पेट से संबंधित अनेक रोगों का खतरा कम कर देते हैं। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी पाचन शक्ति कमजोर है तो अपने चिकित्सक की सलाह लेकर triphala churna का सेवन शुरू कर सकते हैं। इससे आपको चमत्कारी ढंग से फायदा देखने को मिलेगा। नंबर तीसरा, भूख को बढ़ाता है। दोस्तों, ये तो आप जानते होंगे कि त्रिफला में आंवला, हरड़ और बहेड़ा होता है और ये तीनों ही हमारे पेट के लिए काफ़ी लाभदायक होते हैं, जिसके कारण triphala churna हमारे पेट से जुड़ी लगभग सभी प्रकार की समस्याओं के लिए बहुमूल्य जड़ी बूटी मानी जाती है। इसके सेवन से भूख और पाचन शक्ति बढ़ती है। तो अगर आपको भूख कम लगने की समस्या है या फिर आपकी कमज़ोर पाचन शक्ति है तो आप triphala churna का सेवन कर सकते हैं। इससे आपको बढ़िया फायदा देखने को मिलेगा। नंबर चौथा, बालों का झड़ना रोकता है।
दोस्तों, आज के समय में ज़्यादातर लोग अपने बाल झड़ने की समस्या से काफ़ी परेशान रहते हैं, हताश रहते हैं और बाल झड़ने से रोकने के लिए नई-नई चीज़ें यूज़ करते हैं और नए तरीकों को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन कुछ लोगों को ये शायद पता नहीं है कि वे अगर आयुर्वेद की मदद लें तो वे अपने बाल झड़ने की समस्या से निजात पा सकते हैं। आयुर्वेद के विशेषज्ञों के अनुसार triphala churna के सेवन से बालों का गिरना, झड़ना काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। नंबर पांचवा, गैस, एसिडिटी, पेट फूलने की समस्या से राहत। दोस्तों, कब्ज के अलावा भी पेट से जुड़ी और भी कई समस्याएं हैं। पेट फूलना, एसिडिटी, गैस, जिससे ज़्यादातर लोग काफ़ी परेशान रहते हैं और ये परेशानी उन्हें गलत खान-पान यानी कहीं से भी कुछ भी खा लेना, अनियमित रहन-सहन के कारण होती है। तो triphala churna पेट फूलना, गैस की समस्या, हाइपर एसिडिटी आदि ऐसे सभी रोगों से आराम दिलाता है। नंबर छठा, आंखों के लिए। दोस्तों, अगर आप इस चूर्ण का यूज़ करते हैं तो आपकी आंखों का विजन बढ़ेगा, यानी आपकी आंखों की देखने की क्षमता बढ़ेगी और इसके साथ-साथ आंखों के छोटे-मोटे विकार जैसे आंखों में दर्द की समस्या, यानी जो भी छोटी-मोटी समस्या जो आंखों में देखने को मिलती है, तो इन विकारों को दूर करने के लिए भी इसका काफ़ी फायदा देखने को मिलता है। दोस्तों, अब आप त्रिफला के मुख्य फायदे जान चुके होंगे, तो चलिए अब जानते हैं इसका सेवन करने का तरीका। इसको आप आधे से एक चम्मच रात को सोने से पहले इसको गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। दोस्तों, एक बात मैं आपको ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगर आप triphala churna को ज़्यादा दिनों तक यूज़ करना चाहते हैं तो पहले एक बार डॉक्टर की सलाह अवश्य लीजिए। लेकिन अगर आप कम दिनों के लिए यूज़ करना चाहते हैं, यानी पाँच दस दिन के लिए यूज़ करना चाहते हैं कब्ज और पाचन के लिए, तो आप यूज़ कर सकते हैं। अगर बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट की, तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता। लेकिन अगर आप इसका ज़्यादा मात्रा में सेवन करते हैं तो आपको डायरिया भी हो सकता है। इसलिए इसका सेवन जितना बताया गया है उतना ही करिए, अधिक ना करें। कई लोगों में ये देखने में आया है कि उन्हें triphala churna के सेवन से अनिद्रा की समस्या देखने को मिलती है, तो उनको पहले डॉक्टर की सलाह अवश्य लेनी है और उसके बाद ही इसका सेवन करना है। दोस्तों, बात करें प्रेग्नेंट महिलाओं की, तो प्रेग्नेंट लेडी यानी गर्भावस्था के दौरान इसका सेवन करने से बचें। दोस्तों, लास्ट में एक बहुत महत्वपूर्ण बात मैं आपसे ज़रूर कहना चाहूँगा कि triphala churna के फ़ायदे तो बहुत सारे हैं, लेकिन इसका इस्तेमाल करने से पहले एक बार आपको डॉक्टर की सलाह अवश्य लेनी है, उसके बाद ही आप इसका सेवन करें। तो ये थी triphala churna के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही हर प्रोडक्ट के बारे में आपको लगातार जानकारी मिलती रहे तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करिए। अपना कीमती समय इस वीडियो को देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।